हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे पूर्व सैनिकों और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दोस्तों तीन से चार इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे। दोस्तों हम बात करेंगे पीसीडीए का जो सर्कुलर है और जो सर्कुलर 666 था, जिसके बेस पे सारा का सारा दोस्तों जो है पूर्व सैनिकों को बेनिफिट मिलना था, उस पर दोस्तों अब पूर्व सैनिकों को जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है। और हम बात करेंगे दोस्तों जो 666 सर्कुलर था उसका मेन मुद्दा क्या था और आज की डेट में दोस्तों जो पेंशनर्स की कंडीशन है, जो पूर्व सैनिकों की कंडीशन है, उसको लेकर बात करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो चीज़ इंप्लीमेंट करने कही गई थी PCDA Circular 666 में, जहाँ पर कहा गया था कि पूर्व सैनिकों के लिए जो है सिंपल सा काम रहेगा, कोई दिक्कत नहीं रहेगी उनको जो है जो उनको बेनिफिट मिलना था हर छः महीने बाद, अब उसके ऊपर दोस्तों कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं और बहुत सारे पेंशनर्स इसकी वजह से परेशान हैं, तो उसके बारे में बात करेंगे। बात करेंगे दोस्तों ECHS ने एक बार फिर से पूर्व सैनिकों को एक बड़ा तोहफा दिया है और उसमें दोस्तों एक नई एडवाइजरी जारी की गई है। हम बात करेंगे दोस्तों नई एडवाइजरी के थ्रू जो है अब जो पूर्व सैनिक हैं उनको क्या बेनिफिट मिलने वाला है। और ख़ासकर दोस्तों ECHS की जब हम बात करते हैं तो या तो आपका क्लेम होगा या आपका जो भी <clears throat> मेडिसिन से रिलेटेड होगा या पॉलीक्लिनिक से रिलेटेड होगा। हमने पहले भी दोस्तों इसके बारे में बात किया था। आज हम बात करेंगे एक नई एडवाइजरी जो जारी की गई है। बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, जहां पे जो रक्षा मंत्रालय ने डीए को रिलेटेड जो, जो केंद्रीय कर्मचारियों को डीए मिलता है उससे रिलेटेड जो अपडेट है, उससे रिलेटेड जो लेटर आया था। तो दोस्तों अभी दो बातें चल रही हैं। एक तो जो है एमओडी की तरफ से लेटर आया था, उसमें डीए के बारे में क्या कहा गया था, और दूसरा दोस्तों मीडिया हाउस, जो कि आप देखते हैं जो है अलग-अलग मीडिया चैनल पे जो है, कल भी हमने बात किया था कि 30 मार्च को जो है बढ़े हुए डीए के साथ जो है आपको एरियर मिलेगा। तो बात करते हैं दोस्तों आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। <clears throat> दोस्तों पहला चीज़ है जो हम सर्कुलर 666 की बात कर रहे थे, तो सर्कुलर 666 केंद्रीय कर, आ, केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों को और पूर्व सैनिकों को जो one rank one पेंशन टू का जो बेनिफिट देना था, उसका एक प्रॉपर प्लान बनाया था कि हर छः महीने बाद जो है छः छः महीने के इंटरवल में चार किश्तों में आपका जो है O R O P two की किश्त मिल जाएगी। और इस प्लान के अकॉर्डिंग जो भी था वो उनको इंटरनली देखना था। अब दोस्तों इस प्लान के अकॉर्डिंग फरवरी तक जो है लास्ट था जिसमें कि सबको मिल जाना चाहिए था, क्योंकि फरवरी का महीना जा चुका है और अब सबको वेट था कि इस टाइम तक सबका जो वन रैंक वन पेंशन की जो किश्तों का जो सिलसिला है वो ख़त्म हो जाए। लेकिन अभी चीज़ें इतनी ज़्यादा फंसी हुई हैं, कई लोगों की जो है दो किश्तें आई हैं, कई लोगों की तीन किश्तें आई हैं, मैक्सिमम लोगों को जो दोस्तों चार किश्तें मिल गई हैं, लेकिन वो वो लोग हैं जिनका कि जो है ऑलरेडी स्पर्श में थे, लेकिन बीच बीच में दोस्तों स्पर्श में माइग्रेशन होता रहा और उसके बाद से जो लिंक है वो टूट गया था। बैंक से जब स्पर्श में आते हैं तो उसके बाद से दोस्तों उनका जो है वन रैंक वन पेंशन का जो किश्त था वो नहीं मिले, पेंशनर्स को नहीं पता था और वो इसी वेट में रह कि अब इस महीने आएगा। उसके बाद पता चला कि स्पर्श ने जो है कहा कि हमें नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट चाहिए बैंक से। अब दोस्तों उसके बाद से ये सिलसिला शुरू हुआ, नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट आया और वो भी दोस्तों क्या है कि पेंशनर्स को अपने आप अपने लेवल पे जो है बैंक के थ्रू जो है नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट लाना पड़ा। उसके बावजूद दोस्तों बहुत सारे जो पेंशनर्स की जो अभी भी <clears throat> वन रैंक वन पेंशन की किश्त अभी भी नहीं आई है, कई लोगों की तीसरी नहीं आई है, कई लोगों की चौथी नहीं आई है, और ये सारा का सारा जो स्पर्श में माइग्रेशन हुआ है लेटेस्ट, उन लोगों के साथ दिक्कत आ रही है। इसी को देखते हुए दोस्तों एक लेटर लिखा गया है, और क्योंकि ये एक सिंगल आदमी को परेशानी नहीं आ रही, जो मल्टीपल लोगों को दिक्कत आ रही है, उसकी वजह से दोस्तों लेटर जारी किया गया PCDA के सर्कुलर 666 को लेकर कि जो आपका प्लान था उसके अकॉर्डिंग नहीं मिला है, पेंशनर्स को दिक्कत आ रही है, पूर्व सैनिकों को दिक्कत आ रही है, तो दोस्तों उसको जल्द से जल्द जो है इसको आप रेक्टिफाई करें, जिससे कि जो है ये पेंशनर्स का या पूर्व सैनिकों का हक था उनको ये मिलना चाहिए था। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, और दूसरा अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये एक तरीके से जो है <clears throat> दोस्तों जो पहले अपडेट में आप देख सकते हैं कि अब लेटर लिखा गया तो अब जो है एक तरीके से कलेक्टिव एक्शन लिया जाएगा, और जो जिन लोगों की अभी भी OROP की जो है किश्तें नहीं मिली उनको जो है अब लिस्ट बनेगी और उसके अकॉर्डिंग मिल जाएगा। तो दूसरा अपडेट जो है वो ECHS लेकर है, और ECHS जो है टाइम टू टाइम अपने जो बेनिफिशरीज़ के लिए नए नए जो है अपने एडवाइजरी जारी करते रहते हैं, नए नए ऑर्डर जारी करते रहते हैं। और आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं जो मेडिसिन का डिसबर्समेंट है, और अब दोस्तों छः महीने तक की आप मेडिसिन एक साथ ले सकते हैं। नई एडवाइजरी जारी की गई है and this has the approval of M D E C H S. M D E C H S ने इसको अप्रूव कर दिया है। लेकिन दोस्तों किन को मिलेगा ये, कौन से ऐसे पेंशनर्स हैं, कौन से ऐसे जो ECHS members हैं जिनको ये मिलने वाला है। तो इसमें दोस्तों साफ साफ लिखा है कि ECHS के हमारे ऐसे मेंबर भी हैं जो इंडिया में रहते हैं और जो अब्रोड रहते हैं या अब्रोड अपने बच्चों के पास कुछ दिनों के लिए जाते हैं, क्योंकि उनकी दवाइयाँ बहुत लॉन्ग टर्म चलती हैं।
तो इसमें letter ECHS beneficiaries proceeding to a foreign country for three months or more than the date of leaving India will be entitled to medicine for duration of this size. और ये दोस्तों आप छः महीने तक जो है up to maximum of six months दोस्तों छः महीने की दवाई ले सकते हैं। तो दोस्तों एक बहुत अच्छी खबर है कि जो उनका दवाइयों का जो मेडिसिन का जो ECHS का जो बेनिफिट मिल रहा है वो नहीं टूटेगा। अगर आप छः महीने के लिए फ़ॉरेन जा रहे हैं और कई लोग जो है बच्चों के पास जाते हैं चार पाँच महीने के लिए, तो उस केस में क्या है कि आप यहाँ से अपना मेडिसिन जो है ले सकते हैं और मेडिसिन ले जाने के बाद से जो है आप वहाँ पे सिक्स मंथ तक की मेडिसिन ले सकते हैं। और इसको जो है ECHS MD का जो है <clears throat> अप्रूवल है, आप जाके लेटर दिखा सकते हैं। ये अभी जो लेटर जारी हुआ था इसको आप जो है कोट कर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट अपडेट की, जहाँ पे जो रक्षा मंत्रालय की तरफ से डीए के पेमेंट के ऊपर जो लेटर आया था उसके बारे में रक्षा मंत्रालय के लेटर में, और हम बात कर रहे हैं जो केंद्रीय कर्मचारियों के लिए, पेंशनर्स के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए जो लेटर जारी किया गया था डीए फिफ्टी परसेंट को लेकर, उसमें दोस्तों कहीं पे भी ये नहीं कहा गया था कि मार्च की पेंशन से पहले आपको डीए पचास परसेंट का भुगतान होगा। तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि डीए फिफ्टी परसेंट जो है वो आपको जो मार्च की जो सैलरी आएगी उसके साथ ही मिलेगा। अब इसमें दोस्तों दो बातें आ रही हैं, कई आ, मीडिया जो चैनल्स हैं वहाँ पे ये कल जो है लगभग लगभग हर मीडिया चैनल में था कि जो आपका डीए फिफ्टी परसेंट के साथ है वो आपको जो है तीस तारीख को आपके खाते में क्रेडिट हो जाएगा और उसके बाद से दोस्तों जो है पेंशन जो है तो ऑलरेडी जिनको बैंक से पेंशन आ रही है उनको तो ऑलरेडी दो एरियर आ चुका है जनवरी फरवरी का, और सिर्फ और सिर्फ उनका जो है पेंशन जो है क्रेडिट होनी है सैलरी। लेकिन स्पर्श के केस में दोस्तों अभी 46 परसेंट के हिसाब से मैसेज आया है और जो हम लोग ये मैसेज देखें केंद्रीय कर्मचारियों के लिए उसमें कहीं नहीं लिखा कि उसके पहले मिलेगा। तो दोस्तों कहीं ना कहीं जो है लास्ट डे वेट करना पड़ेगा और जिस दिन आपका जो है सैलरी क्रेडिट होती है उसी दिन आपको जो है डीए फिफ्टी परसेंट का बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों ऑलरेडी जो है ये जो एमओडी का लेटर था उसमें लिखा था कि 50 परसेंट आपको जिस दिन सैलरी मिलेगी उसी दिन आपको जो है भुगतान होगा, 50 परसेंट से पहले नहीं भुगतान होगा आपका जो है सैलरी के दिन से पहले भुगतान नहीं होने वाला एरियर का। तो दोस्तों स्पर्श के केस में सबसे बड़ा वो है कि अभी तक इसके ऊपर क्लैरिटी नहीं आ रही है और तीन महीने का एरियर मिलने वाला है या जो है दोस्तों 46 परसेंट करके अप्रैल में एडजस्टमेंट होगा, उसके ऊपर अभी भी क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। और मीडिया रिपोर्ट की माने और एमओडी की माने तो दोनों में अलग अलग जो है बातें आ रही हैं। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.